जहाँ एक तरफ इजराइल को अमेरिका ने पहली बार झटका दिया है, यूएनएससी में गाजा युद्ध पर पास हो गया है प्रस्ताव, जानेंगे क्या हुआ है यहाँ पे। तो वहीं दूसरी तरफ जर्मनी ने एक बार में धोखा दिया और इस धोखा के बाद भारत ने क्या कदम उठाया है। भारत बना रहा है Zorawer Tank और इस टैंक के इंजन को मिल गया था झटका जर्मनी के तरफ से। जानेंगे जर्मनी ने ऐसा क्यों किया था। और अब जर्मनी कह रहा है कि जी नहीं, हम सब कुछ देने को तैयार हैं, फिर भी भारत जर्मनी को नहीं चुनकर दूसरे देश को हाँ कह रहा है। जानेंगे वो दूसरा देश भी कौन है। जियोपॉलिटिक्स में बहुत कुछ चल रहा है, आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। आपको बता दें, फिलिस्तीन शरणार्थियों के लिए यूएन और यूएनआरडब्ल्यूए ये भेजता है ईंधन और बहुत सारी चीजें, पीने का पानी, बहुत सारी चीजें भेजी जाती है इसके द्वारा। लेकिन न तो ईंधन पहुंच रहा है और न ही दक्षिणी गाजा पट्टी में दर्जनों पेयजल और सीवेज की सुविधाएं हैं वो ठीक ढंग से हो रही है। गाजा में यूएनआरडब्ल्यूए के परिचालन निदेशक थॉमस वाइट ने गुरुवार को सोशल मीडिया में एक पोस्ट की और कहा कि ईंधन की कमी के कारण सीवेज पंप सेवा से बाहर होने के कारण राफा शहर की सड़कों और गलियों में सीवेज बह रहा है। ऐसे में गंदगी और पीने की पानी की कमी से विस्थापित लोगों के बीच डायरिया और संक्रामक रोगों में 40 प्रतिशत की वृद्धि हो सकती है। 7 अक्टूबर के बाद से गाजा शहर पूरी तरीके से इजरायली घेराबंदी में है। आवश्यक वस्तुओं और ईंधन की आपूर्ति में रुकावट ने शहर में एक मानवीय संकट लाकर खड़ा कर दिया है। वैसे आपको बता दें अभी क्या हो रहा है, यूएनएससी में उस प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है जिसमें गाजा में चल रहे युद्ध में तुरंत एक मानवीय रोक और गलियारा बनाए जाने की अपील की गई। गाजा में एक महीने से ज्यादा समय से चल रहे इजराइल हमास युद्ध के बाद यूएनएससी का इस तरह का पहला प्रस्ताव है। पंद्रह सदस्यीय परिषद में इस प्रस्ताव को बारह शून्य से पास किया गया है। तीन सदस्य अमेरिका, ब्रिटेन और रूस वोटिंग में अनुपस्थित रहे। इस प्रस्ताव को माल्टा ने पेश किया, जो यूएन के सबसे शक्तिशाली निकाय के 15 सदस्यों को काफी हद तक साथ लाने में कामयाब रहा। माल्टा की यूएन राजदूत वेनेसा फ्रेजियर ने कहा कि हमने जो हासिल किया है वो एक महत्वपूर्ण कदम है। हम नागरिकों की सुरक्षा और सशस्त्र संघर्षों में बच्चों की दुर्दशा के प्रति अपनी प्रतिबद्धता पर दृढ़ रहेंगे। इस प्रस्ताव के ड्राफ्ट की भाषा पर कई सवाल उठ रहे हैं। प्रस्ताव में मानवीय विराम के लिए मांग करने की बजाय आह्वान तक सीमित कर दिया गया है। इसने हमास द्वारा बंधक बनाए गए सभी बंधकों की तत्काल और बिना शर्त रिहाई की मांग को भी कमजोर कर दिया है। प्रस्ताव में संघर्ष विराम और हमास की ओर से 7 अक्टूबर को इजराइल पर किए गए हमलों का कोई जिक्र नहीं है। रूस के यूएन राजदूत वासिली नेबेंजिया ने मतदान से ठीक पहले प्रस्ताव में संशोधन करने का असफल प्रयास किया। रूस ने शत्रुता की समाप्ति के लिए तत्काल, टिकाऊ और निरंतर मानवीय संघर्ष विराम का आह्वान किया। इस संशोधन पर मतदान में पाँच देश पक्ष में थे, अमेरिका ने विरोध किया और नौ देश अनुपस्थित रह गए। ऐसे में इसे अपनाया ही नहीं गया। आपको बता दें, यहाँ पहली बार है जब अमेरिका ने इजराइल के सपोर्ट में वोट नहीं किया। खैर, ये मुद्दा भी एक ऐसा मुद्दा था जिस मुद्दे पर अगर अमेरिका वोट करता तो कहीं ना कहीं अमेरिका भी फंस सकता। जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है, वहीं एक बेहद महत्वपूर्ण खबर आ रही है और ये महत्वपूर्ण खबर आ रही है हमारे Zorawer Tank से संबंधित। अब Zorawer Tank के साथ क्या हुआ, जर्मनी और भारत के रिश्ते कैसे हैं, अगर ये सवाल पूछा जाए तो आपको बता दें, जर्मनी और भारत के रिश्ते अगर आज़ादी से पहले की बात करते हैं तो ऐसा रिश्ता कोई नहीं था, मतलब इतना दमदार। एक बहुत ही प्रसिद्ध वर्ल्ड वार वन के समय हुआ था हिंदू जर्मन योजना, और इस योजना में बहुत सारी चीजें थी। किसके द्वारा लागू किया गया था? तो भारत में जो लोग चाहते थे कि भारत को आज़ादी मिल जाए, उन लोगों को जर्मनी की तरफ से बहुत सपोर्ट मिलता। उसके बाद आया वर्ल्ड वॉर टू, और इसमें सुभाष चंद्र बोस को बहुत ज़्यादा मदद मिली जर्मनी की तरफ से। लेकिन जब भारत आज़ाद हुआ, भारत ने आज़ाद होने के बाद जर्मनी के साथ रिश्ते रखे। जब जर्मनी दो टुकड़ों में टूट गया, वेस्ट जर्मनी और ईस्ट जर्मनी बन गया, तब भारत ने सपोर्ट किया कि आप दोनों एक हो जाइए 1990 में। उसके बाद उन्नीस सौ उन्नीस सौ नब्बे में, हालांकि उससे पहले 1961 से ही भारत के रिश्ते जर्मनी से खराब होने लगे। जब गोवा में भारत ने अपना अधिकार कर लिया, तब जर्मनी ने कहा कि आपने ये बहुत गलत किया। ये भी एक बहुत अच्छी और बहुत बड़ी कहानी है, गोवा कैसे भारत का आंतरिक हिस्सा बना। वहीं दूसरी तरफ 1971 के बांग्लादेश युद्ध में भी जर्मनी का क्रिटिकल रोल था। फिर आया उन्नीस का भारत का परमाणु परीक्षण, और यहाँ पर उस समय थे चांसलर हेलमुट कोल। इन्होंने कहा कि ये बहुत गलत डिसीजन है और हम इस डिसीजन को नहीं स्वीकार कर सकते। उसके बाद से आप देखिएगा तो जर्मनी के साथ हमारे कुछ खासे रिश्ते नहीं रहे। एक ऐसा रिश्ता रहा जो थोड़ा बहुत चल रहा है, उस तरीके का रहा। अभी तो ओलाफ आए हैं तो थोड़ा सा रिश्ता सुधरा है, वरना जब एंजेला मर्केल थी तो इस बीच तो भारत और जर्मनी का रिश्ता बहुत ज़्यादा खराब। हाल फिलहाल में जर्मनी के वॉइस चांसलर ने एक बात कही है, स्क्रीन पर आप देख सकते हैं कि हमें चाइना के साथ चाइना के साथ हम अलग तो नहीं हो सकते हैं क्योंकि इतना ज़्यादा व्यापार बढ़ चुका है, लेकिन हाँ हम अपना रिस्क कम जरूर कर सकते हैं भारत के साथ जुड़कर। इसके बाद जर्मनी के जो चांसलर हैं ओलाफ, इनका कहना है कि हम भारत के साथ रिश्तों को मजबूत करना चाहते हैं। पीएम मोदी से भी मिले और दूसरी तरफ एक खबर देख सकते हैं, 2024 में अपने चांसलर को भारत भेज रहा है। कुल मिलाकर आपको लगेगा सब कुछ ठीक है, पर आपको बता दें भारत एक टैंक बना रहा है, लाइट वेट टैंक जोरावर, और ये जोरावर प्रोजेक्ट खास तौर पर बनाया जा रहा है एलएसी के लिए चाइना के खिलाफ, और चाइना के खिलाफ ये एक बड़ी तैयारी मानी जा रही है। पहले क्या हुआ, जर्मनी के साथ समझौता हुआ था और जर्मनी इस चीज के लिए तैयार था कि भारत को देगा इसके इंजन। जर्मनी की मोटोरेन एमटीयू इस कंपनी ने साइन किया था। बाद में ये क्लियरेंस नहीं होने लगा और इसके इंजन हमें नहीं मिलने लगे, हम बुरी तरीके से फंस गए। अभी क्या सीन है, अभी आप देखिए, ये पहली बार नहीं हुआ है। 1999 में भी जर्मनी ने एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर ध्रुव की टेक्नोलॉजी देने से मना कर दिया था, कुछ पार्ट्स को रिप्लेस करने से मना कर दिया था। और अभी का सीन क्या है, अभी का सीन ये है कि भारत जो सबमरीन बनाना चाहता है उस प्रोजेक्ट में जर्मनी आना चाहता है। इन सब के बीच क्या Zorawer Tank का क्या हुआ, तो आपको बता दें, अब जर्मनी ने क्लियर कर दिया कि आप इंजन ले लो। स्क्रीन पर आप एनआई की रिपोर्ट देख सकते हैं। लेकिन भारत ने कहा कि जी नहीं, हम तुम्हारे इंजन अब नहीं लेंगे, हम अमेरिका के इंजन लेंगे, क्यूमिन्स के इंजन लेंगे, पर तुमसे नहीं लेंगे। वैसे आपको क्या लगता है, भारत ने जो किया वो सही है या नहीं? कमेंट कर अपनी राय जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।